वेल्कम गेंट वर यूटूब चैनल स्मास्टड़ी दिखाज किस वीडियो में कभर करेंगे ही माचल के कुछ एक इंपूटनेट क्वेस्टन्स जोग देखनों मिल सकते हैं आप पाने वाले एक्जाम्स के अंतर वाई होप आपको यह जो जिकेगी सीरीज यह अच्छे लग जलते हैं हमाचर प्रदेश की कितने प्रत्सत जनसंख्या वैपार वानिजीय में लगी है तो इसका विज्वा आप्सन नंबर ए विल्कुल सही है 1.94 परसेंट जो हमारे जनसंख्या है वह वैपार और वानिजीय पर लगी हुई है थर्ड प्रदेश में निमलिक्त में से क एक लाग से कम है ठीक है तो कौन सी जिली की जनसंख्या जो है एक लाग से कम है 2011 की जनसंख्या को अप्सन नंबर बीक कि नौर इसका बिल्कुल सही अंसर हो जाएगा फॉर्थ क्वेस्टन है यह मचल प्रदेश के लाहुल सपीती जिले का मुख्यालय कि स्थान परस्तित ह ट्वारा इक्षान में पूछा जाता है तो इसका यह से कंब है तो यह घुचा यहां प्रदेश का की यह चानेता घखया नबर एक्जाम में पूछा जा चुका है तो इसका आपको याद रखना है बारा दसनलब आठ एक परसेंट टीक है बारा दसनलब आठ एक प्रसेंट की जो है बृद्धी हुई है दो जार एक से लेके दो जार ग्यारा तक साथों कोश्चन है हिमाचार प्रदेश में सबसे अधिक प्रदेश के सबसे अधिक है तो किसमें जो है महिलाओं का लिंगानुपाद ज्यादा है कि आपको याद रखना है कांगड़ा ओप्सन नंबर सी कि दस्वों कुश्चन उन्हा जिले की दोचार क्यारा की जन गांड़ना के अंसार कुल जन संख्या लगवग कितनी है ठीक है तो जो हाई लेबल के एक्जाम्स होते हैं उनमें कई बार जन संख्या पूछ ली जाती कि जन संक्या सर्वादिक है तो सबसे ज्यादा जो अन्सूचित जन जातीयां है वह कागड़ा के इंदर ऑप्सन नंबर सी तेर्मों क्वेशन देखते हैं तेर्मों क्वेशन है हिमाचल प्रदेश में नेशनल बायोलोजिकल लेबरोटरी कहां पस्तित है यह क्वेश्चन संक्या कितरी है तो आपको याद रखना है एक ठीए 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 तिन आपको याद रखना है सोलन से पांच इमाचल गए अगर बात करें विदान्जभा सीटों की तो 68 68 जो है हमारी टोटल विदानसभा सीटे है बंद्रों क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश लोग प्रसा प्रदेश का सबसे कम साक्सर वाले नाम क्या है तो यह आपको याद रखना है चमबा आए जो है सब से कम साक्सर जिला है हिमाचल प्रदेश का और सबसे साक्सर जिला है हमिर्पूर स्थार्मा कुश्चन है हिमाचल प्रदेश इंडियन इंस्ट्यूट ऑफ एडवांस टड़ी कहा स्थीत है नभी हाली में एक क्वेश्चन एग्जाम में आया था इसका आपको याद रखना है वाई श्रीगर लोज शेमला ऑप्शन नमबर सी अधारमा कुश्चन इंडिरा गांदी मेडिकल कॉलेज याने आज येपयों कि हिमाचल प्रदेश के किस थान पर स्थित है तो शिमला सब को पता हो गांए तो काफी इंप्रोर्टेंट है और काफी एजी क्वेश्चन है अज येअप्श्चन है इंद्रा गांदी मेडिकल यानि हप्यू की जो स्थापना है किस वर्स की गई थी इसकी स्थापना की गई थी 1971 में यानि ऑप्सन नमबर सी अब है कि इसने हैं है से Надी से और बस Jennifer से निक्री च्बंड शिक्षा बोर्ड का दे शीवार का मुख्या प्रिदेश में कहा स्तीत है तो हमारा भाइस परदेश का स्क Remote ओब स्थान संस्थान है ठीक है एंसी यार्टी का जो संस्थान है हमारे वह सोलन के इंदर यानि ऑप्सन नमबर दे इस क्वेश्चिन का बिल्कुल सही अंसर हो जाएगा कि चलते हैं 22 क्वेश्चन क्या क्या कर रहा है निमिल्फ में से हिमाचर प्रदेश के किस तान पर याट कोलेज है ठीक है उप्सन दे रखे हैं इनने से आपको बता रहा है कहां पर भी यइड कोलेज है और ऑफ सना यह जो है इस वह सई हम सभी हो जाएगा ध्रमशाला के शिंबला के अंदर उसकी स्थापना की गई थी 25 जनवरी 1971 को इसका स्थान पूछ ले जाता है तो शिंबला आपको याद रखना है हमारा ही कुट कांप है शिंबला में 25 महाराजा रंजीत सिंग द्वारा 1809 में किस कांगड़ा अधिकार क्षेत्र का प्रथम गवर्नर न्युक्त किया गया था इसका जो हो जाएगा ओप्सन नमबर देशा सिंग मजीठिया को चलते हैं 26 के तरफ 26 क्या रहा है 1840 में किस अंग्रेज अफसर के बेतनों द्वारा शिंबला अंग्रेज्यों की ग्रिशम कालीन राजदानी बनी थी तो लौड लौरेंस द्वारा ऑप्सन नमबर 20 क्वेस्चन का बिल्कूल सही अंसर हो जाएगा एक्ष्चन देखते हैं 26 अंतिम क्वेस्चन सिंबला सहर में मुनिश्टिपल कमेट्टी के जगह पर मुनिश्टिपल कॉर्प्रेशन की स्थापना किस वर्स की गई थी यह वी क्वेस्चन जो हाली ही में पूछा गया है एक एक्जाम के अंतर 1978 आपको याद रखना है ऑप्सन नमबर ए तो यहते